Hello learners, in this video we will discuss about the life cycle of Rhizopus and I am Ashish from Delhi University. So we can start now. So यहाँ है क्लासिफिकेशन Rhizopus का, किंगडम है Fungi, ऑर्डर है म्यूकोरेल्स, फैमिली है म्यूकोरेसियाई, जीनस है Rhizopus. तो Rhizopus है क्या? दरअसल Rhizopus एक सेप्रोफाइटिक Fungi होती है जो डेस्टल में रहकर अपना न्यूट्रिशन पाती है और ये मेंबर होता है zygomycota का। इसे Black Bread mold या फिर Bread mold भी कहते हैं। इसकी कुछ स्पीसीज कॉज करती है फंगल इन्फेक्शन ह्यूमंस में भी। तो आप स्क्रीन देख सकते हो यहाँ पर कोटेनाइटिक ग्रोथ हो रही है वाइट, जो न्यूट्रिशन प्राप्त कर रही है डेड सेल से। तो ये एक कोइनोसाइटिक फिलामेंटस Fungi है। कोइनोसाइटिक का मतलब होता है इसमें सेप्टा प्रेजेंट नहीं होते साइटोप्लाज्म को डिवाइड करने के लिए, और इसमें ग्लोबल डिस्ट्रीब्यूशन होता है। ये अमोनियम सॉल्ट और अमीनो कंपाउंड्स में नहीं ग्रो कर सकती। तो ये है स्ट्रक्चर Rhizopus का। ये फिलामेंटस है, इसमें डोम लाइक स्ट्रक्चर हैं, स्पोरेंजियम है, एपोफाइसिस है, कुछ हॉरिजॉन्टल स्टेम है, स्टोलन है और कॉल्यूमेला है, राइजोइड्स भी प्रेजेंट है। तो अब इसके हर एक स्ट्रक्चर के हम फंक्शन को देखते हैं ठीक से। तो स्पोरेंजियम होता है स्पोर्स बनाने के लिए और स्पोर्स को स्टोर करने के लिए। स्टोलन एक हॉरिजॉन्टल स्टेम होता है जो vegetative प्रोडक्शन में मदद करता है। एपोफाइसिस एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो मल्टीपल स्पोरेंजियोफोर को पैदा करता है एक अपने ही सिंगल एपोफाइसिस से। तो कॉल्यूमेला हेल्प करता है एक्सचेंज ऑफ न्यूट्रिएंट्स में, प्रोटोप्लाज्म और स्पोर्स के बीच में। तो स्पोरेंजियोफोर्स एक एरियल हाइफी होता है जो बियर करता है स्पोरेंजिया को और स्पोरेंजिया बियर करता है sporangiospores को। आखिरी स्ट्रक्चर होता है राइजोइड्स जो मदद करता है एब्जॉर्ब करने में न्यूट्रिएंट्स को। Use of Rhizopus, दरअसल Rhizopus का यूज़ एथिल अल्कोहल के प्रोडक्शन में होता है और Fragmentation प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए होता है और कुछ खास तरह के एसिड्स का प्रोडक्शन भी करता है जैसे लैक्टिक एसिड और फ्यूमेरिक एसिड। अब रिप्रोडक्शन कैसे होता है Rhizopus में? इसमें vegetative, asexual और sexual तरह से रिप्रोडक्शन होता है। sporangiospores asexual और chlamydospores भी asexual के मेथड हैं इसमें। sexual reproduction होता है इसमें zygospore से। सबसे पहले बात करते हैं vegetative reproduction की। तो इसमें फर्मेंटेशन के थ्रू vegetative reproduction होता है। एक छोटा सा फर्मेंटेटेड पार्टिकल मल्टीपल डिवीजन करके पूरी कोटैनिक ग्रोथ कर लेता है। asexual reproduction होता है स्पोरेंजियोस्पोर के थ्रू इन फेवरेबल कंडीशन। इसमें स्पोरेंजिया में sporangiospores कई सारे प्रेजेंट होते हैं और इसके नीचे एपोफाइसिस प्रेजेंट होता है जो हेल्प करता है स्पोरेंजिया को सपोर्ट के लिए। जैसा ये स्पोरेंजियोस्पोर्स है ना, ये खास प्रकार के स्पोर्स होते हैं जो नॉन मोटाइल होते हैं और स्पोरेंजिया में कलेक्ट रहते हैं। After the maturation wall of sporangia ये डिजनरेट हो जाते हैं इसकी वॉल और स्पोर रिलीज हो जाते हैं विंड के थ्रू, और ये फेवरेबल कंडीशन पर विंड के थ्रू अपने सबस्ट्रेटम के ऊपर पहुंचने पर ये जर्मिनेशन करना स्टार्ट कर देते हैं और पूरा न्यू माइसीलियम बनाने लगता है। सेकेंड मेथड होता है chlamydospores. chlamydospores का बनना माइसीलियम के अंदर ही होता है। ये एक यूनिक मेथड होता है जिसमें chlamydospores प्रोटोप्लाज्म और न्यूक्लियस के कंडेंसेशन से बनते हैं और ये अनफेवरेबल कंडीशन में होता है chlamydospores के द्वारा asexual reproduction. फिर ये जो क्लेमाइडोस्पोर है ना, ये डीअटैच हो जाता है माइसेलियम से, फिर उसके बाद अपने सबस्ट्रेटम में ग्रोथ करता है। अब बात करते हैं sexual reproduction की। ये zygospores के थ्रू होता है। इसमें कुछ दो अपोजिट स्टेन वाले हाइफी साथ आकर मीटिंग करते हैं, उसके बाद ये आइसोगैमेटेंजिया बन जाते हैं, गैमेटेंजिया से आइसोगैमेटेंजिया। उसके बाद ये सस्पेंसर का फॉर्मेशन करते हैं। उसके बाद सस्पेंसर बनने के बाद इसमें प्लाज्मोगैमी होती है, मतलब फ्यूज़न ऑफ प्रोटोप्लाज्म, और न्यूक्लियस पास पास आ जाते हैं जिसके रिजल्टेंट यंग zygospores बनते हैं। इसके बाद एक कन्वर्जन भी होता है जिससे ये यंग zygospore वाला स्ट्रक्चर zygospores में बदल जाता है। zygospores स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर होता है देखने में। Next slide. Zygospore hygroscopic in nature होता है, हाइग्रोस्कोपिक होता है। ये पानी अब्जॉर्ब करके एक स्ट्रक्चर अराइज करता है जिसे कहते हैं जर्मोस्पोरेंजियोफोर। ये जर्मोस्पोरेंजियोस्पोर्स में एक खास तरह के स्पोर्स होते हैं जो मैचुरेशन के बाद इस जर्मोस्पोरेंजियम की वॉल को मैचुरेशन के बाद डिजनरेट होने के बाद ये स्पोर्स म्योसिस के बाद अपनी संख्या में बढ़ जाते हैं, जिन्हें meiospores कहते हैं। फिर ये meiospores अपने सबस्ट्रेटम में जर्मिनेट करता है, फिर ये भी कॉटन बाकी की तरह कॉटन की तरह ग्रोथ पूरी कर लेता है Rhizopus की। तो ये रही sexual reproduction की लाइफ साइकिल Rhizopus की। सबसे पहले हाइफी आए सामने, प्लाज्मोगैमी हुई, सस्पेंसर बना, जर्मिनेशन हुआ, meiospores आए, फिर जर्मिनेशन हुआ। तो ये रही Bio Learning Point की वीडियो Rhizopus की लाइफ साइकिल की। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो और लास्ट में ये वो बता देना कि अगला टॉपिक कौन सा होना चाहिए वीडियो के लिए। तो ये है बायो।